Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो मैं आप लोगों के लिए आ गया भाई मैच कवर करने, जो कि खेला जाएगा national T twenty cup league का KHP vs SIN के बीच एक घंटे तीन मिनट बाद। तो बात करूँ भाइयों इस ज़बरदस्त लीग की आपको फाइनल टीम कहाँ मिलेगी, तो इस लीग की आपको फाइनल टीम मिलेगी मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है ABROCKZZ dream11 teams. तो इसकी लाइनअप्स को मतलब मैच से मैच से कुछ देर पहले आती है, तो मैं आपको बता दूं वो लाइनअप्स के बाद जो आपको फाइनल टीम मिलनी है ना वो इधर ही पोस्ट होगी। और ये, ये जो आप विनिंग देख रहे हैं ये आईपीएल की है भाइयों, लेट नाइट आईपीएल तो जो कल था बहुत ही ज़बरदस्त गया था कल का आईपीएल, जैसे कि आपको पता है बेंगलोर वर्सेस कोलकाता के बीच। एंड चलते हैं आगे। तो सबसे एक मेन बात करूं, जैसे कि आप सारे लोग जानते हैं कि ये league national T twenty league काफ़ी मतलब देर से चलती आ रही है, मीन्स अभी आप मान लो कि कम से कम बीस पच्चीस दिन से ऊपर तो हो ही गए हैं। तो बात करूँ, अब आपको भी समझ आ गई होगी कि इसमें क्या खास है। तो बात करूँ विकेट कीपर की, तो एम रिजवान एम रिजवान जैसे कि आपको पता है मैंने शुरू में ही बोल दिया था कि अगर आपको चॉइस लेनी है तो एस अहमद भले ही अपनी टीम का भी कैप्टन है, लेकिन इसका बैटिंग ऑर्डर लेट है। तो बैटिंग ऑर्डर लेट होने के कारण मेरे को उस पर शक, मतलब मेरे को होता है कि भाई बैटिंग कैसी करेगा, जल्दी आउट ना हो जाए, उस कारण मैं इसको भाई आज ड्रॉप कर रहा हूँ। और बात करूँ भाइयों बैट्समैन की, तो यहाँ से लूँगा एम हफीज़ को। एम हफीज़ के बारे में आप सारे लोग जानते हैं कि ये पाकिस्तान की लीग की तरफ से भी खेलता है एंड अच्छा प्लेयर है, वैसे ये बहुत ज़बरदस्त खेलता है एंड इंटरनेशनल लीग का भी प्लेयर है ये एफ फ़खर ज़मान, जो कि भाइयों बाबर आजम के साथ ओपनिंग करता है इंटरनेशनल लीग में और ये टॉप का प्लेयर है। मतलब अगर आपको एक बात बोलूँ, एक पीछे एक लीग हो रही थी कुछ, मतलब उसमें ना मतलब इंटरनेशनल सारी लीग के प्लेयर थे, मतलब ऑस्ट्रेलिया सारी जितनी भी लीग्स हैं, तो उसमें फ़खर ज़मान था, तो मैंने इसको कैप्टन ट्राई किया तो ये उस दिन बहुत अच्छा करके गया। और आपको पता है पीछे इंटरनेशनल लीग हो रही थी इंग्लैंड वर्सेस पाक के बीच, तो उसमें भी बहुत ज़बरदस्त किया था इन्होंने। के मंजूर की बात करूँ तो के मंजूर की अगर सबसे मेन बात आती है कि ये अपनी टीम का ओपनर है। मंजूर पिछली बार ज़रूर भाइयों मैं सुनूंगा कि ज़ीरो पे उठा, मतलब ज़ीरो पे उड़ गया था, लेकिन अगर टोटल देखा जाए फिर नो नाइन सितंबर का मैच भी देखो कि इसने क्या तूफान मचा दिया था। अगर ये जम गया तो कम से कम समझो कि साठ सत्तर रन पक्के हैं। और आगे से बात करूँ एस मलिक की, एस मलिक शोएब मलिक को तो यार मैं छोड़ नहीं सकता क्योंकि भाई वो बहुत ही ज़बरदस्त बैट्समैन है। तो चारों बैट्समैन मेन है भाइयों, मतलब इनमें से एक आधे को भी ड्रॉप मत करना। बात करूँ ऑलराउंडर की, तो यहाँ से लूँगा इफ्तिखार अहमद को। तो इफ्तिखार अहमद जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा, ये प्लेयर बॉलिंग बॉलिंग में बहुत अच्छा है, मतलब एक से दो विकेट अपने अंदर करता ही है। होम पिच में मैच और विकेट ना गिरे ऐसा हो ही नहीं सकता भाई। और आगे से बात करूँ अनवर अली की, अनवर अली जब शुरू शुरू में आया था तो इसने एक बार तो हिला दिया था ये फर्स्ट लीग में, विकेट विकेट्स विकेट्स मतलब दबा के विकेटें ले रहा था ये। एंड अनवर अली भाई बॉलिंग अच्छी करता है। और एच खान की बात करूँ तो एच खान जो कि इसके बारे में अभी आपको लग रहा होगा भाई मैंने ये क्यों ले लिया, इसको बॉलिंग ना मिलना इस पर डिपेंड करता है, क्योंकि अगर इसको एक ओवर स्टार्टिंग में मिलेगा, अगर उसमें ये अच्छा खेल गया तो इसको चार ओवर मिलेंगे, और अगर बाय चांस ये दस पंद्रह रन खा गया तो इसकी बॉलिंग नहीं मिलेगी। तो भाई मैं रिस्क ले रहा हूँ, अगर आपको सेफ जाना है तो आपकी मर्ज़ी है, आप किसी और के साथ जा सकते हो, लेकिन मैं रिस्क लूँगा। बात करूँ मैं बॉलर की, तो बॉलर से लेने वाला शाहीन अफरीदी को, जो कि आपको इसके बारे में पता ही है, बहुत ही अच्छा प्लेयर है शाहीन अफरीदी। एक्चुअल में भाई वो प्रॉपर बॉलर है, मतलब प्रॉपर और बहुत ज़बरदस्त। और आगे से बात करूँ एस खान की, एस खान को ड्रॉप मत किया करो, मैंने आपको फिर बताया हुआ है, क्योंकि अगर आप इसको ड्रॉप करते हो तो आप समझो कि आप दो से तीन विकेटों से हाथ धो बैठोगे, आप में ऐड ही नहीं होंगी। तो तभी बता रहा हूँ एस खान को ड्रॉप मत करो। और जे खान के साथ आज मैं भाइयों जाने वाला हूँ, बहुत ही रिस्की प्लेयर है ये भी, इकतीस परसेंट सिलेक्शन है और मेरे पास क्रेडिट थोड़ा सा क्रेडिट इशू भी है, लेकिन प्लेयर अच्छा है। आगे से बात करूँ अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन मेरा रहेगा Fakhar Zaman and vice captain Anwar Ali. मैंने फ़खर ज़मान को रखा है, उसको कैप्टन की, उसकी बैटिंग अच्छी है, लेकिन अनवर बाई चांस अगर विकेट गिरती है तो वो तो पता है विकेट तो गिरेगी। अनवर अली भाई मेरे को थोड़ा भरोसा है, तो आई थिंक अनवर अली आज विकेट लेगा। बाकी चलते हैं भाइयों आगे, या आप ये रही मेरी team, मिलता हूँ भाइयों अगली वीडियो में अगले मैच के prediction के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ रहे।